नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि अभी हाल ही में वीरेंद्र सहवाग ने भारत के कुछ युवा खिलाड़ियों की बेहद ही ज़्यादा तारीफ की है और उन्होंने तारीफ इस बेस पे की है कि भारतीय टीम ने इंग्लैंड में जाकर के और इंग्लैंड की बहुत ही मजबूत टेस्ट टीम को धूल चटा दी है। भारतीय टीम ने जहां जबरदस्त जीत हासिल की है इंग्लैंड के ऊपर, एक टेस्ट मैच बेशक से अभी बाकी हो, लेकिन जितने मैच हुए हैं उसमें भारतीय टीम पूरी तरह से मजबूत नजर आई है और उन्होंने अंग्रेजों को लोहे के चने चबवा दिए हैं। इसलिए आप सभी हमारे इस वीडियो को बेहद ही ध्यान से और अंत तक देखिएगा, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि वीरेंद्र सहवाग ने कैसे भारतीय टीम के कुछ प्लेयरों को लेकर बेहद ही चौंका देने वाला खुलासा किया है। और ये प्लेयर कोई और नहीं बल्कि के राहुल, ऋषभ पंत और भारतीय खिलाड़ी हैं। जी हाँ, आपको बता दें अभी हाल ही में वीरेंद्र सहवाग ने दोस्तों भारतीय कुछ खिलाड़ियों के प्लेयरों भारतीय कुछ प्लेयरों की बेहद ज़्यादा तारीफ की है इस बेस पर कि उन्होंने टेस्ट मैच में बेहद ही शानदार परफॉर्मेंस की है। इस लिस्ट में दोस्तों तीन खिलाड़ी हैं। सबसे पहले आते हैं के राहुल। जी हाँ, वीरेंद्र सहवाग को लगता है कि जिस तरह से के राहुल ने इंग्लैंड में जाकर के शुरू से ही फर्स्ट टेस्ट मैच से लेकर के और अंतिम टेस्ट मैच तक जिस तरह की कंसिस्टेंसी दिखाई है वो रियल में लाजवाब रही है। के राहुल जिस तरह की परफॉर्मेंस करते हैं वो टीम इंडिया के लिए हमेशा ही शानदार रहेगा और टीम इंडिया को एक ऐसा ओपनर मिल चुका है जिसकी टीम इंडिया को टेस्ट क्रिकेट में बहुत लंबे टाइम से तलाश थी और के राहुल ने उस ओपनर की तलाश को अब खत्म कर दिया है और के राहुल आने वाले दिनों में रोहित शर्मा के साथ बेहद ही शानदार पार्टनरशिप भी करेंगे। इसके अलावा आपको बता दूं कि वीरेंद्र सहवाग ने रोहित शर्मा की भी खूब जमकर तारीफ की है और उन्होंने कहा है कि जिस तरह से रोहित शर्मा शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ये के राहुल और रोहित शर्मा की जोड़ी ही थी जिसने टीम इंडिया को इंग्लैंड की ज़मीन पर भी टेस्ट मैच में जिता दिया। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि वीरेंद्र सहवाग ने दोस्तों ऋषभ पंत की भी खूब तारीफ की है। उनका कहना है कि ऋषभ पंत जिस तरह से विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं, हमें लगता नहीं है कि हमें किसी भी तरह से इस टेस्ट मैच में महेंद्र सिंह धोनी की विकेट कीपिंग की कमी खली हो। साथ ही साथ दोस्तों उन्होंने शार्दुल ठाकुर की भी खूब तारीफ की है। जी हाँ, शार्दुल ठाकुर ने जिस तरह से गेंदबाजी भी कराई और दो टेस्ट मैच में दो इनिंग में दोस्तों शानदार बल्लेबाजी की, वो रियल में बेहद शानदार था। इतना ही नहीं, मैं आपको बता दूं रोहित शर्मा भी खुद ये मानते थे कि फोर्थ टेस्ट मैच में तो शार्दुल ठाकुर को ही मैन ऑफ द मैच बनना चाहिए था और तो और रोहित शर्मा ने अपना मैन ऑफ द मैच का अवार्ड भी शार्दुल ठाकुर को दे दिया था। तो ये दोस्तों बेहद ही खुशी की बात है कि शार्दुल ठाकुर एक बेहद ही खास तरह के ऑलराउंडर बनकर भारतीय टीम को बचा रहे हैं, भारतीय टीम की तरफ से उभरते हुए खिलाड़ी निकल कर आ रहे हैं और टीम इंडिया जिस टाइम पर हार सकती थी मैच, उस टाइम पर इन्होंने एक ऐसी वैल्यूएबल पारी खेली जिसकी वीरेंद्र सहवाग भी तारीफ करने पर मजबूर हैं। तो ये दोस्तों कुछ ऐसे प्लेयर हैं जिनकी अभी हाल ही में वीरेंद्र सहवाग ने खूब जमकर तारीफ की है और उन्होंने कहा कि ये खिलाड़ी भारत का उभरता हुआ सितारा है और ये भारतीय टेस्ट टीम को भी बहुत आगे लेकर जाएंगे। तो यही था वीडियो में, आपको इनमें से कौन सा खिलाड़ी सबसे बेहतर लगा कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।